पर दी फर्स टाइम यहां है दोस्तों मेरा नाम है कृतिका पारिक मैं एक एड़ पर एजुकेटर हूँ और में 20 से रेगुलर क्लासे में लेकर आ रही हूँ यहां पे मैं यहां पे UGC NET के लिए पढ़ाती हूँ और मेरा पेपर टू जिग्राफी है इतना तो आप जानी ग आता है क्लास लेकर चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और आज का पहला सवाल बहुत एज़ी है एकॉनोमिक जग्राफी से विच कंट्री इस दी लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ गोल्ड बताइए सोने का प्रम उत्पादक देश कौन सा है पेरू इंडिया ऑस्ट् स्टही आंसर है ऑप्शन नंबर डी देखिए नंबर बन पे तो चाइना है उसके बाद में रश्या दैन ऑस्ट्रेलिया ठीक है तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी फिर आएगा आपका युनाइटेट स्टेट्स अमेरिका दैन कैनेड़ा पेरू घाना साउथ आफ लिस्टू एक तरफ है मिनरिल ओर्ट्स और दूसरी तरफ है उनके मिनरिल मतलब खनीज अयस्क और खनीजों से मैच करिए 30 सेकंड हर कोईशन के लिए उनली 30 सेकंड आपके पास पर रहने वाले हैं छाल पर राइब आप लिमन आप्सक प्रफय और भकसाई मिका आराल मिन अल्म अपर बचसरी चालाप लिमन आपतर बार मिनम आपक टपर B. देखें, जो चालकोपराइट है, वो आपका, उसका मिनरल है, कॉपर लीमोनाइट, आइरन, मसकोवाइट, मीका, and then last में बॉकसाइट, अल्यूमीनियू यह करेक्ट आंसर है, किसी ने भी नी दिया करेक्ट आंसर, गलत अगला, which of the following group of crops can be grown in the area having temperature and annual rainfall more than 150 cm बरेली जूट एंटी रबड, राइस, जूट टी, कॉफी, मैंस राइस, वीट, जूट बताएट, बरेली कहा आता है आप बोल रहे हैं, option number B absolutely correct, क्योंकि हमें 150 cm चाहिए 150 cm चाहिए, तो आप देखेंगे कि जो जौँ है, जौँ राजिस्थान में भी हो जाते हैं, राजिस्थान में rainfall average 50 cm होती है ठीक है, जौँ आ गया मक्का और मक्का सिर्फ और सिर्फ रबर्ट, चावल और जूट ऐसी फसल है जिन्हें at least 150 cm से प्लस rainfall की जरूरत पड़ती है अच्छी बात है, अगला सवाल देखते हैं जल्दी से, which mineral is known as a black diamond अच्छा, किस खनीश को काला हीरा कहा जाता है copper, coal, petroleum and manganese correct answer option number B, koila को बिलकुल, koila है काला हीरा petrol है नीला हीरा the biggest coal reserve in the world is विश्व का सबसे बड़ा कोila बंडार कहा है, Russia, China, USA या फिर India सबसे बड़ा जो बंडार है वो C, United States of America में है लगभग 249.5 metric million ton देन आता है रश्या जो की 162 है तो बहुत जादा gap आ जाता है दोनों के बीच में लगभग 80 ton extra USA के पास में देन आता है ऑस्ट्रेलिया 149.1 इसके बाद में चायना 141 और इंडिया 105 आप देखेंगे कि रैंकिंग में चीके इंडिया है नंबर फाइफ पे लेकिन जो गैप वह बहुत जादा है इवन फर्स्ट इन सेकंड के बीच में जो इंडोनेशिया में इंडोनेशिया के टोटल का भी डबल है 39 जो डबल है वो गैप आ रहा है वस्ट इन सेकंड के बीच में तो बस यह इच तिक्स कंट्रीज के नेम आपको यहां पर याद रखने है अगला which of the following industries is known as sunrise industry सूर्य दे उद्ध्यक के रूप में कौन सा उद्ध्योग जाना जाता है correct answer है information technology not iron and steel industry iron और steel industry जो है वो तो base industry मानी जाती है क्योंकि लोहे से ही बाकी सारी industries की शुरुवात होती है सूतिवस रुद्योग और automobile industry information technology मतलब IT क्योंकि आपको पता है कि आज की डेट में जिती भी इंडस्ट्रीज है वो IT sector के उपर एक depend होती जा रही है दीरे दीरे ठीक है तो जैसे जैसे काम globalized होती जा रही है चीजे IT sector और राइस कर रहा है तो इसी वज़ेसे इसको सूर्योद्योग की रूप में जाना जाता है तो the answer यहाँ पर माना जाएगा चलिए अगला है the headquarters of oil and natural gas corporation ONGC इस दिस्पूर, दहरादून, मुंबई and बैंगलोरू जी नहीं answer होगा option number B, दहरादून देखो इसका जो headquarter है oil and natural gas corporation का वो एक Indian multi oil and gas company headquarter इसका दहरादून के अंदर है आज की date में अभी दीन दयाल उर्जा भवन वसंत कुंच न्यू दिली के अंदर इसका एक office registered भी किया गया है तो headquarter की जहाँ बात आती है वो दहरादून में है और office जो है वो इसका दीन दयाल उर्जा भवन वसंत कुंच न्यू डेली में है next what is Sagar Samraat and Sagar Vikaas? Sagar Samraat और Sagar Vikaas क्या है? correct answer है and drilling ships in Mumbai high Mumbai high में एक drilling जहाज जिनने Sagar Samraat और Sagar Vikaas कहा जाता है the world uranium reserve are pounding विश्व का सबसे बड़ा uranium भिंडार पाया जाता है Canada, Chile, Nigeria and Zyre correct answer है option number 1 Canada में वैसे देखा जाये तो Australia में सबसे जादा है लेकिन उसके बाद में कजाकिस्तान and then third number पर आता है Canada आज भी यही data काम कर रहा है same data है Australia है number 1 पे जो की लगभग 17,8,800 ton है then Kazakhstan 9,4,000 and then Canada 7,000 first and second में variation बहुत जादा है इसके बाद में South Africa and then Russia अगला which country is the leading rubber producing country? अग्रणी रपड उत्पादक देश कौन सा है? इंडोनेशिया, मलेशिया, थाइलेंड और पेरु correct answer option number C Thailand 4,852 in 1,000 में अग्रिक टन after it Indonesia, Vietnam, China, then India and then Malaysia अगला which of the following occupation is classified as a tertiary activity? सही जवाब है option number C, banker banker क्योंकि यह सर्विस सेक्टर में आता है ठीक है, carpenter second क्योंकि natural resource है लकडी और उससे वो क्या बना रहा है? कोई भी product बना रहा है fisherman primary क्योंकि इसमें produced कर रहा है किसान primary अगला transportation cost does not play a major role in the location of textile industry because कपड़ा उध्यों के स्थान में परिवहन लागत एक प्रमग भूमिकान नहीं निभाती है क्योंकि क्योंकि बना रहा है correct answer option number C cotton is a pure material more or less equal to finished product पर इवेन लागत भूमिका यहां पर इसलिए नहीं नहीं भार रही है क्योंकि cotton जो है इसका MI होता है 0 मतला material index इसका 0 होता है क्योंकि इसमें जो raw material होता है उसका weight और जो final product होता है उसका weight equal होता है और equal weight होने की वज़े से ही यह इसका क्या होता है तैयार माल शुद्धमाल के बराबर होता है अगला Weber material index referred to ratio between चलिए बता दीजिए बिल्कुल आपको guide करेंगे आप बस साथ साथ चलते चलिए questions करते चलिए जो classes हो रहे हैं regular लेते चलिए और साथ साथ आप मेंचे profile को follow कर लिजिए जो अन academy पर होती है वहाँ पर हम बात कर सकते हैं सही जवाब होगा option number D अभी जस्थ थोड़े पहले मैंने बताया था MI क्या refer करता है not the cost of raw material and cost of production weight of raw material and weight of final product for example इन में मैंने हमेशा से ही आपको बताया था for example अभी हमने cotton का example दिया था ठीक है cotton क्या है cotton को as अगर raw material अगर अपन यूज करते हैं तो उसका जो weight होता है raw material में जो उसका weight होता है वो उसका less weight होता है ठीक है वहीं अगर उसका जो final product बनता है final product में भी उसका weight क्या होता है less ही रहता है मतलब एक तरह से कहा जाए कि दोनों का weight equal equal रहता है इस वज़े से उसका MI क्या चला जाता है 0 रहेगंद हो फॉर एगंपल अगर यहीं पर मैं शुगर का एक्जांपल दूँ एब शुगर के लिए राव मटेरियल क्या लगता है शुगर है शुगर का गौर हुग है कॐन है शुगर के अपने आप में हेवी होता है और उससे जब अपन शुगर बना लेते है... मतलब उसका जब final product बनता है तो उसका weight च्रहिए हो जाता है, Light हो जाता है That means इस situation में जो MI होता है वो high चला जाता है MI high चला जाता है greater than 1 तो यह आपका अशुत्व माल है. amplitude e. अगला है वेवर मटीरियल इंडेक्स एमाई रैफर्ट टू रेशियो बिट्वीन ये कर लिया है अपने दा कॉंसेप्ट आफ स्प्रेड औन बैक्वाश इफेक्ट वाज इंट्रिडूस जिमरमेन, मिड्रल, फ्रैंक एन रोस्टर स्प्रेड औन बैक्वाश इफेक्ट की अधारना किसने पेश करी थी सही जवाब है option number B गुनार मिड्रल ने 1956 में 6 में उन्होंने इसको प्रेजेंट किया गया था जिसमें इन्होंने spread and backwash effect बताया था spread and backwash effect क्या था इनका ये मानना था कि कोई भी एक particular reason जब होता है तो एक reason ऐसा जरूर बनता है जो development की वज़े से जाना जाता है ठीक है तो मान लो कि ये एक center point बन गया है तो अब यहां से labor का पूंजी का और जो resources है उनका क्या होगा shift होगा तो ये एक तरीके से कौन से जगे मानी जाएगी ये पिछडी जगे मानी जाएगी और ये वाली जगे है ये होगी विक्सिच जगे है ठीक है इसको हमने क्या वो नाम दे दिया backwash effect इससे क्या बड़ी है जो economic disparity थी आर्थिक विशमता वो बड़ी है क्योंकि ये चेतर जो पिछडे थे वो और पिछडे रह गए और ये चेतर अच्छे से डबलब हो गया after some time ये होता है कि जो ये जगे होती है ये अपने आप में इतनी ज़ादा developed हो जाती है कि फिर ये ज़ादा जो भार होता है चाहे वो जन्सिंग्या का भार हो सर्विस का भार हो ज़ादा जेल नहीं पाती है फिर बाद में ये इन ग्रामिंट छेतरों की तरफ फिर से अपना प्रसार करने लगती है इस effect को कहा जाता है कौन सा spread effect तो ये तो था backwash और ये था spread effect ठीक है next एक तरफ है country दूसरी तरफ है उनके leading producer जांबिया, साउथ आफरिका, इरान एन इंडिया, diamond, mika copper and petroleum करेक्ट आंसर है option number B देखो copper के prediction में चिली, पेरू, चाइना, USA diamond के prediction में रशिया, बोट्सवाना, औस्ट्रेलिया and Democratic Republic, Congo petroleum में US, रशिया, साउधी अरब, कैनड़ा and mika में रशिया चाइना, फिनलेंड, इंडिया अपने लिए तो इंडिया इंडिया इंपोर्टेंट है next है, which of the following is a footloose industry कौन सी एक footloose industry है China, sugar, chini cotton textile, cement ya iron and steel industry अपने लिए correct answer option number B footloose industry, generally गो इंडिस्ट्री होती है जो अपने आसपास की location से प्रभावित हुए बगेर वहाँ लग जाए उसकी dependency अपने आसपास के किसी भी material पर ना हो for example, जैसे computer chips manufacturing है उसके लिए labor की या आसपास की जो reasonable factor है उसकी जरुरत नहीं है वो कहीं पे भी establish हो सकती है diamond manufacturing है, smart phones है cotton textile है cotton textile जैसे माल लीजे कि आज की date में नौर्थ का Manchester, कानपूर को का आ जाता है climatic situation के according कानपूर के अंदर cotton prediction नहीं होता है लेकिन वहाँ पे product का निर्मान हो रहा है कपड़ा बन रहा है क्योंकि यह footloose है और देखा जाए तो cotton के transportation की cost भी कम आती है क्योंकि उसका MI जो है वो zero है MI zero होने की वज़े से यह easy रहता है उनके लिए इसे हम कहते है footloose industry मतलब जूता उठाओ और काम पे लग जाओ next है the intensive cultivation of vegetables, fruits and flower in the periphery of cities in USA is called शेहरों की परीदी में सबजियों, फलो और फूलों की सगन खेती USA में क्या कहलाती है correct answer option number C truck farming क्योंकि truckों का मतलब यह है कि वहाँ पे क्योंकि cultivation बहुत जादा extensively किया जाता है तो बड़े पैमाने पर जब एक जगे से दूसरी जगे पर जो निर्मित वस्तुएं है उनको जब ले जाने की बारी आती है तो उसके लिए trucks का यूस किया जाता है जिसे truck farming का नाम दे दिया जाता है majorly truck farming Canada में California America में Texas Florida इन जगे पर करी जाती है next है in waivers theory the term isodopane refers to waiver theory में isodopane शप्त का अर्थ क्या है correct answer option number D that isodopane is a similar term to the geographical counter line it was introduced by Alfred Weber it means equal additional transportation cost used in industrial and economic geography ये Alfred Weber ने जब अपनी study करी थी उसमें उन्होंने ये बताया था isodopane and isotim का concept दिया था who among the following developed the sequential expansion of transport network model परिवेहन network के क्रमिक विक्सतार का विकास किसने प्रस्तुत किया करेक्ट आंसर option number C TEF, Moray and Gold in 1963 sequential expansion of transport network model इन्होंने अपना सबसे पहले दिया था sequential based way अगला the stretchability of resources refers to एगर डासाव एफ एगलवगः करेंट आंसर आप्शन नमबर डी देखिए स्ट्रेचिंग का मतलब होता है खींचना ठीक है तो इस्ट्रेच का मतलब यह होगा कि जहां पर हम किसी भी चीज़ का मैगजीमम यूटिलाइज कर सके है ठीक है इसको मतलब है कि ability to produce greater yields कुछ समझ में नहीं आ रहा है देखिए यह mcqs हैं और जो आपने पढ़ा है पहले मतलब जो अपने courses में जितने भी theories हैं मॉडल से उनसे related equations है अगर आपने नहीं पढ़े हैं पहले तो कोई दिक्कत नहीं है आपके लिए classes available है यह जितना जिसकी भी questions आप से पूछ रही हूं सारी यूट्यूब पर पढ़ाई है आपको just theory का नाम मेरे नाम के साथ में सर्च करना है आपको सारी theories मिल जाएगी आप सारा detail देख सकते हो आप फार्म सेक्टरी फार्मिंग इस डी क्यार्टरी स्टिक आफ कहां की विशेश्टा है factory farming कि करेक्ट आंसर है option number B फैक्टरी फार्मिंग मेजर ली नॉर्थ वेस्टन यूरोप की विशेश्टा है नॉर्थ वेस्ट यूरोप इसका मतलब फैक्टरी फार्मिंग का मतलब यह है कि जिसमें मीट का प्रोडिक्शन किया जाता है और उसी प्रोडिक्शन को अलग-अलग कंट्री में एक्सपोर्ट कर दिया जाता है आज की डेट में all over world का 50% से जादा मीट जो है वो नॉर्थ वेस्ट यूरोप से मतलब फैक्टरी फार्मिंग से वो करके गुजरता है दा मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर ओफ मेडिटेरियन अग्रिकल्चर इस भुमत्य सागरी क्रिशी की सबसे बड़ी विश्वेश्टा क्या है सी करेक्ट आंसर है इसका विटी कल्चर मतलब अंगूर की खेती वैसे तो कंप्लीट मेडिटेरियन को बास्केट ऑफ रूट्स कहा जाता है लेकिन अंगूर की खेती यहां पर जाधा की जाती है मेजरली जो सिट्रिक पूट्स होता है चाहे वो ग्रैप्स हो औरिंजिस हो वो जाधा यहां करे जाते हैं क्योंकि वहां क्या उन सारी फसलों के अपॉर्डिंग वहां पे सॉइल टेंप्रेचर एंड हुमिडिटी रहती है अगला है एक को दूसरे से मैच करें ब्रेड बास्केट आप दी वर्ल्ट बिइग गेम कन्तरी मिक्स्ट फार्मिंग एंड मैक्जिमम बायो डैवर्सटी अब आए सी करेक्ट आंसर होगा इसका आप यह जान लीजे बात अगर करते हैं टैंपरेट ग्रासलेंड की तो उनको ब्रेट बास्केट आप दी वर्ल्ड कहा जाता है क्योंकि ग्रासलेंड मैदानी इलाका होने की वज़े से वीट के प्रोडिक्शन में सबसे उपर रहता है अगर यह जानते हैं और जो ट्रॉपिकल ग्रासलेंड वो बिग गेम कंट्री या लैंड अफ सफारी भी कहा जाता है इन्हें सुडान या सवाना टाइप के नाम से भी जाना जाता है ट्रॉपिकल ग्रासलेंड मेजर ली ट्रॉपिकल इलाका या नियर टू इक्वेटर होते हैं जो की ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ क्याप्रिकॉन के बीच का इलाका होता है ये जाधा तर अपनी बायोडायवर्सिटी के लिए जाने जाते हैं इसके बाद में आपके आती है mixed farming ये भी एक farming का प्रकार है जिसमें farming के साथ साथ livestock farming भी करी जाती है, मतलब पशुओं को भी पाला जाता है, इसके अंदर majorly India, Malaysia, Indonesia Afghanistan, South Africa Chile, Europe, Canada ये सारी countries आती है, majorly next है, for his model of industrial location, Weber make use of isogon, isotim, isophase isofence and isotatches सई जवाब है, option number B, isotim isotim क्या है, the line connecting to the equal transportation cost of raw material over final product from the source of raw material to the market, right, सबकी equal transportation cost, कि जहां से raw material आया है, वहां से लेके market तक की, it means इसके बीच में जो industrial इलाका है, उसकी भी costing को इन्होंने शामिल किया है, और isodopins क्या होती है, the line connecting with equal total transportation cost, raw material and final product, it's called isodopin, that means isotim and isodopin को मिलाने वाली line है, ये, next, location of sugar industry in India is shifting from north to south because of, भारत में चीनी उद्योग उत्तर से दक्षिन की और स्थापित हो रहा है, इसका कारण क्या है? करेक्ट आंसर ओप्षिन नमबर डी, हाई येल्ड और हाई सोट्स, हाई सुक्रोच कॉंटेंट इन शुगर केन, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया, कि शुगर जो है अपने आप में, क्योंकि इसका जो raw material है, वो हैवी होता है, फाइनल प्रडिक्ट जब बनता है, तो उसका weight lose हो जाता है, तो इसका मतलब इसका MI1 एक से ज़ादा है, तो इसकी जो factory होगी, वो हमेशा near the industry ही लगाई जाएगी, ताकि transportation cost को बचाया जा सके, अब अगर अपन यहाँ पर इंडिया की बात करते हैं, तो इंडिया में आपने जो एक नाम यहाँ पर आया, कि north से south की तरफ जा रहा है, तो दोस्तों, इंडिया का जो विभाजन है, north से south का, उसमें एक जो सबसे common चीज है, वो ये, कि north के compare में, जो south इंडिया है, south इंडिया का जो environment है, that means humidity, humidity, वहां की हाई रहती है, ठीक है, rainfall, वहां की हाई रहती है, ठीक है, soil type, वहां की अच्छी है, irrigation, भी वहां का अच्छा है, तो इसका मतलब यह है कि इतने सारे factors वहां पर अच्छी होने की वज़े से, अगर इस जगे पर गन्नेक का cultivation किया जाएगा, तो temperature नॉर्मल या humidity अच्छी होने की वज़े से जो सुक्रोच content के कम होनी की speed है, वो north के compare में यहां पर कम रहेगी, इस वज़े से जो MI है, एक, उसमें कम नुकसान यहां पर होगा, इस वज़े से South Miss को लगाया गया है, चलिए guys, thank you very much आज की session के लिए, अब जो आपके सवाल थे, इस बीच में वो हम ले लेते हैं, काफी लोग पूछ रहे थे, कि कब-कब मैम की classes होती है, तो देखिए, तीन बज़े हमारी यह class होती है, वो हमने अभी ले लिए है, अब हमारी जो next class होगी, वो चार बज़े होगी है, इसके लिए आपको करना सिर्फ इतना है, कि अपने मोबाइल फोन में अनकाडमी लर्निंग अप इंस्टॉल करना है, प्ले स्टोर पे जाएंगे, आपको मिल जाएगा, एंटी यूदी सी नेट केटेगिरी में आपको इसको जाना है, अपना गोल सेलेक्ट करना है, और वहाँ पे आपको एक चीज़ जो करनी है, वो मेरी प्रोफाइल को फॉलो करना है, हिस्सब अगर बनना चाहते हैं, तो आपसे जब आप आएंगे फर्स टाइम, तो आपको इन्वाइट कोड अपना एप्लाई करना है, यूजी सी टैन, जैसे ही यूजी सी टैन कोड लगाएंगे, आपके लिए सारी क्लासे जोपन हो जाएगी, इसी के साथ में आप अनचैडमी सब्स्क्रिप्शन लेते वक्त भी यूजी सी टैन कोड लगाएंगे, तो आपको फ्लाइट 10% का ओफ मिल जाएगा अपने सब्सक्रिप्शन पर, यह मही पर भी आप इजी ली अविलेबल हो सकता है, फोलो कहां से करें, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, मेरी स्पेशल क्लास का भी लिंक है, मेरी प्रोफाइल का भी लिंक है, अनकैद्वी सब्स्क्रिप्शन का भी लिंक है, सब कुछ आपको मिल जाएगा, बस आपको करना इतना सा है, कि अनकैद्वी का टेलिग्राम फॉलो करना है, इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है कल मिलूंगे आपसे में दोस्तों शाब तीन बजे आगे की हमारी सिरीज के साथ में Again, thank you very much. Have a great day. Take care.